Class 10th board exams are over now और फिर बात आती है क्लास 12th बोर्ड एग्जाम्स की, जो अप्रैल मंथ में भी ओवर हो जाएंगे। 10th and 12th board exams के ओवर होने के बाद देश भर के लाखों बच्चों को इंतज़ार होगा अपने अपने बोर्ड एग्जाम्स के results का। अब देखो ऐसा है कि 10th and 12th board exams के results एग्जैक्टली किस डेट में आएंगे वो तो मैं आपको नहीं बता सकती हूँ, बट हाँ टेंटेटिव डेट्स मैं आपको ज़रूर बता सकती हूँ कि लगभग इन डेट्स में 10th and 12th board exams का Result आउट हो जाएगा। तो चलो बात करते हैं आज 10th and 12th board exams के results के ऊपर। So this is Vibhuti Khare, welcome to definitesuccesspathshala, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है एकदम क्वालिटी एजुकेशन, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर एक चीज़ डेफिनेट है और वो है आप सभी की सक्सेस। अब देखो ऐसा है कि बोर्ड एग्जाम्स का Result एग्जैक्टली कब आएगा इसका अंदाज़ा हम लगा सकते हैं दो पॉइंट्स के बेस। पॉइंट नंबर वन कि पिछले सालों में बोर्ड एग्जाम्स का Result एग्जैक्टली कब आया है। अगर हम बात करें 2023 की तो बोर्ड एग्जाम्स का Result फिफ्टींथ मई के पहले तक आ चुका था। वहीं अगर हम बात करें 2022 की, 2021 और 2020 की, तो इन तीनों सालों में बोर्ड एग्जाम्स का जो Result है वो जुलाई अगस्त के महीने में आया था। इतना डिले क्यों? क्योंकि इन तीनों सालों में कोविड आ चुका था, तो ऑब्वियसली आपकी जो स्कूल्स हैं उनमें प्रॉपर क्लासेस नहीं हुई, टाइमली सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ, एग्जाम थोड़े से डिले हुए, सही तरीके से नहीं हो पाए और इसलिए जो results हैं वो भी जुलाई अगस्त तक एक्सटेंड हुए। अगर इन तीनों सालों को हम हटा दें और बात करें 2019 की, तो 2019 में जो बोर्ड एग्जाम्स का Result है वो आ चुका था अगेन मई के फर्स्ट वीक तक। और अगर हम बात करें 2018 की, तो थोड़ा सा डिले हुआ था इस साल में और बोर्ड एग्जाम्स का जो Result है वो मई के फोर्थ वीक में आया था। तो ये कुछ ट्रेंड रहा है पिछले सालों का कि इन पिछले सालों में बोर्ड एग्जाम्स का Result एग्जैक्टली कब आया है। तो इस ट्रेंड को एनालाइज करके हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस साल भी बोर्ड एग्ज़ाम का जो Result है वो आ सकता है मई मंथ। पॉइंट नंबर टू कि 12th बोर्ड एग्जाम्स कब ओवर हो रहे हैं। अब आप बोलोगे कि मैम 10th और 12th में क्या रिलेशन है? अरे भाई रिलेशन है। कभी अगर आप लोगों ने नोटिस किया हो ध्यान से तो 10th and 12th board exams के जो Result हैं वो लगभग आसपास ही आते हैं, या तो सेम डे आ जाएंगे या फिर एक दिन के गैप से आते हैं, लेकिन हाँ आते आसपास ही हैं। 10th बोर्ड एग्जाम्स तो ओवर हो चुके हैं थर्टीन्थ मार्च को, लेकिन हाँ 12th board exams are still going on, लेकिन सेकेंड अप्रैल तक 12th बोर्ड एग्जाम्स भी ओवर हो जाएंगे। जब भी किसी क्लास के बोर्ड एग्जाम्स ओवर होते हैं उसके बाद कम से कम 40 से 45 डेज़ लग जाते हैं results आउट करने में। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि 12th board exams second of April तक ओवर हो जाएंगे। उसके बाद से यदि हम 40 से 45 डेज़ का वो एक टाइम इंटरवल लें तो इससे भी हम यही कंक्लूड कर सकते हैं कि हाँ मई मंथ में आपके इस साल भी 10th and 12th board exams के जो results हैं वो आउट हो जाएंगे। मेरे अकॉर्डिंग, मेरी एनालिसिस के अकॉर्डिंग ट्वेंटियथ मई के पहले पहले, आई रिपीट, इस साल ट्वेंटियथ मई के पहले पहले tenth and twelfth board exams के जो results हैं वो cbsE आउट कर देगा। तो ये तो बात हो गई भाई results के ऊपर कि results कब आ सकते हैं। मैंने आपको अपनी तरफ से बता दिया है टेंटेटिव डेट कि हाँ ट्वेंटियथ मई से पहले पहले आपके results आउट हो जाएंगे। अब अगर हम बात करें कि भाई results आएंगे कैसे, तो मेरी एनालिसिस ये कहती है कि results आपके अच्छे ही आएंगे। पिछले कुछ सालों का ट्रेंड ये बोलता है कि cbsE थोड़ी सी लीनियंट हो गई है <laughs> कॉपीज चेक करने में बच्चों की, तो डेफिनेटली इस बार भी आ, पूरी उम्मीद है कि बहुत सारे बच्चों के हंड्रेड या नाइन्टी नाइन परसेंट मार्क्स जो है बच्चे अचीव करेंगे। तो डेफिनेटली इस बार भी tenth and twelfth board exams का result बहुत अच्छा आएगा। सो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो लगा हो तो इस वीडियो को डेफिनेटली शेयर करिए अपने बाकी फ्रेंड्स एंड क्लासमेट्स में। चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, good day.